तो दोस्तों, आज फिर से लेके आए हैं देश विदेश की तमाम ताज़ा तरीन बड़ी खबरें फटाफट एक एक करके। सबसे पहली बड़ी खबर आपको बताएँगे कि इसराइल हमास की जंग में हमास की हुई संयुक्त राष्ट्र संघ में जीत, संयुक्त राष्ट्र परिषद में हार गया इसराइल अमेरिका। फिलिस्तीन के साथ आए रूस, चीन, अमेरिका इसराइल के प्रस्ताव पर लगाए पीटो, इसराइल अमेरिका का रो रो कर बुरा हाल। मुस्लिम देश कतर से लगा मोदी सरकार को झटका, कतर में गिरफ्तार आठ पूर्व भारतीय नेवी को सुनाई गई मौत की सजा, कतर ने इन पर लगाया था जासूसी का आरोप। इसराइल हमास की जंग में जुमा की नमाज पढ़ने के बाद मुसलमानों से हमास ने की अपील, कहा कि नमाज पढ़ने के बाद रफा बॉर्डर खुलवाने के लिए घर से निकलकर मुसलमान करें दुनिया भर में प्रदर्शन। इसराइल हमास की जंग को लेकर ईरान ने अमेरिका को फिर दिखाई आंख, अगर इसराइल ने गाजा पर हमले बंद नहीं किए तो मुसलमानों को कोई नहीं रोक पाएगा, कर देंगे इसराइल को तबाह। कनाडा में फिर से भारत विरोधी घिनौनी कार्रवाई, दशहरे में फिलिस्तीनियों ने तिरंगे में लपेटकर प्रधानमंत्री मोदी का जलाया पुतला। कांग्रेस पार्टी को लगा बड़ा झटका, सीतापुर जेल में आजम खान ने कांग्रेस नेता अजय रॉय से मिलने से किया इनकार। इसी तरह के डेली अपडेट देखने के लिए अभी कॉमन न्यूज़ चैनल सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए।